नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन और मैं हूं आपके साथ Chirag Sukhija. FIFA world cup 2022 के सेमीफाइनल में शानदार प्रदर्शन करते हुए अर्जेंटीना ने Croatia को तीन शून्य से हराकर फाइनल में जगह बना ली है। 18 दिसंबर को अर्जेंटीना का फाइनल मुकाबला होगा फ्रांस के साथ या फिर मोरक्को के साथ। दूसरे सेमीफाइनल में जो भी टीम जीतेगी उसका मुकाबला अर्जेंटीना के साथ फाइनल में होगा। इस सेमीफाइनल की बात करें तो अर्जेंटीना के लिए चौंतीसवें मिनट में सबसे पहला गोल मेसी ने किया था। मेसी टीम के कप्तान हैं और अब ये खबर आ रही है कि इस World Cup के बाद मेसी retirement ले रहे हैं। जी हां, उन्होंने खुद ये बयान दिया है कि इस World Cup के बाद मैं फुटबॉल से संन्यास ले लूंगा और इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल में नजर नहीं आऊंगा। पैंतीस साल के हो चुके हैं मेसी और वो अपना पांचवां विश्व कप खेल रहे हैं। इससे पहले साल 2014 में भी मेसी की कप्तानी में अर्जेंटीना ने शानदार प्रदर्शन करते हुए फाइनल में जगह बनाई थी। हालांकि तब जर्मनी से उनको हार का सामना करना पड़ा था। उसके बाद बात करें तो 2018 में भी अर्जेंटीना का मुकाबला Croatia से हुआ था। वहां पर तीन शून्य से Croatia ने अर्जेंटीना को हराया था। न केवल सेमीफाइनल में उन्होंने Croatia से इस हार का बदला लिया, बल्कि फाइनल में जगह बनाकर यहां पर बड़ी सारी उम्मीदों को जिंदा कर दिया है। अब मेसी के फैंस इंतजार कर रहे हैं कि क्या विश्व कप इस बार अर्जेंटीना जीत पाएगी या नहीं जीत पाएगी। सबसे पहले आपको वो बयान दिखाते हैं कि आखिर मेसी ने क्या कहा। उनका कहना था कि मैं इसे हासिल करने में सक्षम होने के लिए बहुत खुश महसूस कर रहा हूं। फाइनल में अपना आखिरी गेम खेलकर अपनी विश्व कप यात्रा समाप्त कर रहा हूं। अगले विश्व कप के लिए कई साल हैं और मुझे नहीं लगता कि मैं ऐसा कर पाऊंगा और इस तरह से इसे खत्म करना अच्छा है। तो मेसी फैंस के लिए ये एक बुरी खबर ज़रूर है कि अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल में अब मेसी 18 दिसंबर के बाद नज़र नहीं आएंगे, लेकिन उनका प्रदर्शन शानदार रहा है। इस विश्व कप में भी गोल्डन बूट के दावेदार मेसी हैं। ये गोल दागकर उन्होंने विश्व कप में सबसे ज़्यादा गोल हासिल कर लिए हैं और अब मेसी फैंस ये उम्मीद कर रहे हैं कि फाइनल में अर्जेंटीना जीत ले। आपको बता दें कि विश्व कप में छह बार अर्जेंटीना फाइनल खेली है और मेसी के कप्तानी में अर्जेंटीना दूसरी बार फाइनल में पहुंची है। मेसी अब रिटायर हो रहे हैं। मेसी फैंस के लिए ये बहुत बुरी खबर एक तरह से हम कह सकते हैं। आपका क्या मानना है, क्या मेसी को retirement ले लेना चाहिए? क्या अर्जेंटीना FIFA World Cup 2022 जीत पाएगी या नहीं जीत पाएगी? कमेंट बॉक्स में आपकी राय जरूर दीजिए। इसके अलावा अगर अभी तक आपने न्यूज़ नेशन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि देश और दुनिया से जुड़ी हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंचे। देखते रहिए न्यूज़ नेशन।